CHAPRA में जहरीली शराब पीने से 70 से ज्यादा लोगों की मौत के बाद जिला प्रशासन उत्पाद विभाग की टीम अब लगातार एक्शन मोड पर है। चाहे ग्रामीण क्षेत्र हो या बॉर्डर क्षेत्र या दियारा क्षेत्र हो, हर जगहों पर प्रशासन इस जहरीली शराब की चेन तोड़ने में जुट गई है। बात यूपी सीमा से जुड़ा जयप्रभा सेतु की करें तो 24 घंटे उत्पाद विभाग की टीम उत्तर प्रदेश से आने वाले वाहनों और व्यक्तियों को गहनता से जांच कर रही है। तो वहीं दूसरी तरफ दियारा इलाके में ड्रोन और मोटरबोट के जरिए देसी शराब की भट्टियों को ध्वस्त कर रही है। बात सिर्फ छपरा की करें तो इस वर्ष जनवरी से लेकर दिसंबर तक 100 से ज़्यादा लोग जहरीली शराब की सेवन से मौत के मुंह में समा गए, लेकिन इस पर पूरी तरह प्रतिबंध लगाने में प्रशासन सफल नहीं हो पाई और ना ही आम लोग ही इससे सीख पाए। अब गौर करने वाली बात यह है कि इतनी बड़ी घटना के बाद स्थानीय लोग कब जागरूक होंगे, कब ऐसे तस्करों के खिलाफ एकजुटता दिखाकर उसके गलत धंधे को जानकारी प्रशासन को देंगे और कब इस तरह के मौत के मातम से छपरा को निजात मिलेगी। फिलहाल इस घटना को लेकर एक तरफ एसआईटी की टीम लगातार कार्रवाई कर रही है और इस घटना में बड़े बड़े तस्करों को गिरफ्तारी भी हुई है और अन्य कई लोगों को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है। वहीं दूसरी तरफ राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की टीम घर घर पहुंचकर मृतक के परिजनों से इस प्रकरण पर पूरी गहनता से जांच रिपोर्ट तैयार कर रही है।
हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब और Facebook पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।